Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो जो है Tally Prime को लेकर के है। Tally Prime में एक कंफ्यूजन जो आपके मन में हमेशा रहती है, आज उसका सोल्यूशन मैं देने वाला हूं। कंफ्यूजन क्या है आइए देखते हैं। सबसे पहले तो किसी कंपनी में इन हो जाते हैं और ये माई शॉप वन नाम की कंपनी है, पुरानी ही कंपनी है। इसमें हम इन हो जाएंगे और एक काम करेंगे। काम क्या है ध्यान से समझिएगा। हम एक एंट्री करेंगे, ध्यान से देखिएगा। एंट्री क्या है हमारी, we button press करके हम सीधा आ जाएंगे कहां, बाउचर में। आमतौर पर आमतौर पर क्या बाउचर में ही सारी एंट्रीज पास होती हैं। तो अभी हमें चलेंगे परचेज बाउचर में। अब परचेज बाउचर में ही क्यों? क्योंकि हम दो तरह की एंट्री करेंगे, एक सेल्स की और परचेज की, और उसमें देखेंगे वो चीज। अब वो चीज क्या है उसको देखने के लिए इसको करना पड़ेगा एंट्री हमें। तो यहां पे ये एंट्री हमने किया, सप्लायर द्वारा दिया गया इनवॉइस नंबर हमने डाला, एंटर किया। एक सितंबर दो हज़ार चौबीस को ये एंट्री पास हो रही है, जैसे कि आपको दिख ही रहा है, ठीक है। एंटर करते हैं। यहां पर एक सप्लायर का लेजर आएगा, तो यहां पे सप्लायर टू कर देते हैं और एंटर करते हैं। अब चूंकि सप्लायर टू का लेजर मौजूद है तो सप्लायर थ्री करना पड़ेगा हमको, तो यहां कर देते हैं सप्लायर थ्री और सप्लायर थ्री करके यहां पर एंटर कर देते हैं। और एंटर करके इसका ग्रुप होगा सन्ड्री क्रेडिटर। क्या होगा? सन्ड्री क्रेडिटर ग्रुप होगा। और ये देखिए, ये ऑप्शन ये ऑप्शन अगर आप नो कर देंगे ना तो आपको बहुत भारी मिस्टेक हो जाएगी, मतलब एडजस्टमेंट एंट्री वाला डायलॉग बॉक्स आएगा ही नहीं। तो जब नहीं आएगा तब क्या होगा, तो पहले तो इसको एंट्री करते हैं, हम एंट्री करते हैं, एंटर करते हैं, एंटर करते हैं, एंटर करते हैं और इसको एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। एक्सेप्ट हो जाने के बाद इसको भी एंटर एंटर करके एक्सेप्ट करा लेंगे और एक्सेप्ट कराने के बाद यहां पर आएंगे तो परचेज का लेजर लगा देंगे। अब यहां पर जो भी स्टॉक आइटम परचेज करी जा रही है उसकी डिटेल आएगी। तो यहां पर आइटम एलोकेशन चालू किया मैंने। यहां पर आप क्वांटिटी डालते हैं तो पचास क्वांटिटी है, रेट क्या है एक सौ बीस रुपए, तो छह हजार रुपए आ गया। अब यहां पे एंड ऑफ लिस्ट कर दीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कुल मिला के छह हजार का सामान हुआ। क्या इस पे कोई जी एस टी भी है? तो यहाँ पे सी जी एस टी लगा देते हैं। तो देखिए सी जी एस टी कैलकुलेट हो गया, लेकिन याद रखिएगा कि सी जी एस टी के साथ एस जी एस टी भी आता है, तो यहाँ पे एस जी एस टी भी कर देते हैं, तो दोनों हो गया। आप अब यहाँ पे ये देखिए, ये जो डायलॉग बॉक्स ओपन हो रहा है ना Bill वाइज डिटेल का, ये अगर आप उस ऑप्शन को चालू नहीं करते तो नहीं आता। अब यहां पर मैं डाल देता हूं the goods have been have been sold, sorry purchased, sold तो होगा नहीं, परचेज्ड होगा, P U R C H A S E D, purchased on credit. Credit का मतलब होता है उधार में ये आ, खरीदा गया, तो ये हो गया, ये एंट्री पूरी हो गई। आपने देखा इस एंट्री में, अब इस एंट्री को देखना होगा कहां जाना पड़ेगा। यहां से बाहर आने के लिए एस्केप बटन, ई एस सी का एक बटन होता है ऊपर आपके कीबोर्ड में लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर दिया होता है, तो उसको प्रेस कर दीजिएगा, दो बार बाहर आ जाएंगे। और यहां से एक बार के प्रेस कर दीजिएगा और देखिए ये फोर नंबर वाली जो एंट्री है यही हमारी एंट्री है। अब अल्ट के साथ पी प्रेस करेंगे तो इसका प्रिंट आउट भी दिखेगा।
कुल मिला के कितने का बिल है, यहाँ पे देखिए ये जो बिल है वो यहाँ पे आया हुआ है। देखिए डेढ़ डेढ़ सौ रुपए सी जी एस टी और एस जी एस टी लगा हुआ है, तो कुल मिला के छह हजार तीन सौ का बिल है, ठीक है। यानी छह हजार तीन सौ की एडजस्टमेंट एंट्री तो हमें करनी पड़ेगी ना। एडजस्टमेंट एंट्री नहीं करेंगे, पेमेंट नहीं करेंगे, फ्री में थोड़ी देगा वो हमको। जो भी सप्लायर पार्टी है वो फ्री में तो देगा नहीं, तो उसको तो पेमेंट करना पड़ेगा ना, उधार में लिया तो। तो यहां पर आप जब we button press करके पेमेंट वाउचर में जाएंगे, देखिए यहां पे पेमेंट वाउचर में जा रहा हूं, ये पेमेंट वाउचर में आ गए हम। तो यहां पे डेबिट कह रहा है, तो सप्लायर थ्री को यहां पे डेबिट करना है आपको, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, सप्लायर थ्री को डेबिट करना है। आप क्यों डेबिट करना है? क्योंकि सप्लायर थ्री से ही तो सामान लिया था, तो इसीलिए इसको डेबिट कर देंगे। ऊपर डेबिट आएगा, अगर आपको डेबिट क्रेडिट ना भी आता हो तो भी ऊपर डी आर दिखाई देगा। तो डी आर में आप जो अमाउंट है वो डाल दीजिएगा, यानी कि छह हजार तीन सौ रुपए इनको दिया जा रहा है। तो यहाँ पे जैसे ही छह हजार तीन सौ डाल के एंटर करेंगे ना, तो फिर वही डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, और इस बार जो है न्यू रेफरेंस नहीं, अगेंस्ट रेफरेंस पर विंडो चली जाएगी। ये ये जो कर्सर है अपने आप अगेंस्ट रेफरेंस, ए जी एस टी reference माने अगेंस्ट रेफरेंस, उस बिल के अगेंस्ट में ये पेमेंट हो रहा है, ठीक है। एंटर करिए, एंटर करिए और इसको एक्सेप्ट कराइए। ये पेमेंट कैश में हो रहा है, कैश कर दीजिए, ठीक है। हालांकि हमारे पास कैश नहीं है, लेकिन चलिए हम इसको अवॉइड करते हैं, अभी एंटर करते हैं और इसको एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो ये एंट्री पूरी हुई, ठीक है। लेकिन अब सवाल ये है कि सेल करेंगे तो तो एफ एट प्रेस करके सेल्स वाउचर में चलते हैं। अब इसमें भी हम एक कस्टमर का लेजर बनाते हैं, तो ये लिखा हमने कस्टमर फाइव, कस्टमर फाइव ये नाम दे दिया, एंटर किया, और इसका ग्रुप क्या होगा, सन्ड्री डेटर होगा। देखिए यहाँ पे सन्ड्री डेटर कर दिया, एंटर किया। अब देखिए यहां पर भी maintain balance bill by bill ये चालू रखना है आपको। अगर ये चालू नहीं करेंगे तो वो विंडो ही नहीं आएगी। जैसे मान लीजिए अगर इसमें आपने ऑफ कर दिया, इसको नो कर दिया, तो एडजस्टमेंट एंट्री वाला विंडो ही नहीं आएगा, आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए यहां पर ये सब तो हो गया, लेकिन अब वो एडजस्टमेंट एंट्री वाली विंडो नहीं आएगी, तो क्या करेंगे आप, कैसे आ, सारी चीजें होंगी। सेल्स का लेजर भी आ गया, अब ये कीबोर्ड ही है, ठीक है। यहां पर आए तो क्वांटिटी हम पचास सेल कर रहे हैं और एक की सेलिंग रेट जो है हम यहाँ रख रहे हैं तीन सौ पचास रुपए। तो ये तो हमने कर दिया, लेकिन अब एडजस्टमेंट एंट्री वाली विंडो नहीं आएगी। जब आप आ, पहले तो सी जी एस टी लगाया, फिर यहाँ पे एस जी एस टी लगा लेते हैं, ये सब काम पूरा कर लेते हैं पहले। और यहाँ पे आप दे सकते हैं कि the goods have been sold on credit. वैसे मैं नहीं लिख रहा, आगे बढ़ता हूं और आगे बढ़ के इसको एक्सेप्ट कराता हूं। एक्सेप्ट जब करा लेंगे तब जो है बात आएगी पेमेंट रिसीव करने की। भैया हम किसी को सामान बेचेंगे तो उससे पैसा तो लेंगे, ऐसा तो है नहीं कि आज उधार दे रहे हैं तो अब वो हमेशा के लिए फ्री में ही देंगे, हम वो पैसा भूल जाए भूल जाएंगे हम, ऐसा तो है नहीं। तो ऐसे में हमें पेमेंट उनसे प्राप्त करने की जरूरत, यानी रिसीव करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो receipt voucher F six press करके चलेंगे रिसिप्ट वाउचर में। अब यहां पर आपको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं, आपको कस्टमर फाइव का लेजर सीधा सीधा इंसर्ट करना है। तो ये कस्टमर फाइव लगाइए और लगाने के बाद यहां पर इनका अट्ठारह हजार, ये देखिए ये अट्ठारह हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए बकाया है। तो यहां अट्ठारह हजार तीन सौ पचहत्तर डालेंगे ना तो देखिए एडजस्टमेंट एंट्री वाला डायलॉग बॉक्स नहीं आया, तो ये आपको नुकसान हो सकता है। देख रहे हैं पेमेंट में तो आया था लेकिन इसमें नहीं आ रहा है। अच्छा इसमें नहीं आ रहा है तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है कि आप यहां पर के प्रेस करके जाइए और वो कस्टमर वाला लेजर ओपन कर लीजिए। ओपन कर लिया, यहां पर आपको एडजस्टमेंट एंट्री देनी होगी। तो जब कस्टमर का आप बनाएंगे, ये ये जब आपने कस्टमर का ये बनाया होगा, ये देखिए ये जो लेजर है ये जब क्रिएट किया होगा तो उसी वक्त आपको ये करना है। तो बाहर आइए और बाहर आइए और यहां से अल्टर पे चलिए। तो ये अल्टर पे जाएंगे और अल्टर पे जाके इस लेजर पे जाएंगे और लेजर पे जाके ये कस्टमर फाइव का लेजर ये करेंगे और फिर यहाँ पे यस करेंगे ना, और यस करने के बाद जब इसे एक्सेप्ट कराएंगे और उसी एंट्री में जाएंगे, यानी वो जो एंट्री कर रखी है हमने उसको हटाएंगे, यानी यानी कि यहाँ पे के प्रेस करते हैं और यही हमारी एंट्री है ना, तो यहाँ पे अल्ट के साथ डी प्रेस करते हैं और एंटर करते हैं तो ये डिलीट हो गई एंट्री। अब यही एंट्री आप दोबारा से कर लीजिए। अब देखिए इसमें एडजस्टमेंट एंट्री वाला डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे कस्टमर फाइव लगा दिया, एंटर किया, एंटर किया, एंटर किया और सारी डिटेल यहाँ पे एंटर करते हुए आगे बढ़ेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पे सेल्स का लेजर आ जाएगा। और यहाँ कीबोर्ड ले लेते हैं, तो फिफ्टी कीबोर्ड की बात करते हैं तो फिफ्टी कीबोर्ड ये सेल कर दिया तो तीन सौ पचास रुपए का सेल किया मान लीजिए, तो ये हो गया। बाकी यहाँ पे C G S T S G S T आएगा ही आएगा, central goods and service tax and state goods and service tax, तो दोनों लगा लीजिएगा। और लगाने के बाद क्या करना है, एंटर कर देना है और एंटर करके इसे एक्सेप्ट करा लीजिएगा। अब देखिए ये जो डायलॉग बॉक्स आ रहा है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए ये पूरी वीडियो बनाई गई है, ठीक है। तो एडजस्टमेंट एंट्री वाला डायलॉग बॉक्स इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप का जो बिल एडजस्टमेंट है वो आसानी से हो सके। अब यहां पे देखिए ये न्यू रेफरेंस आ रहा है और जब इसी को पेमेंट रिसीव करेंगे ना तो अगेंस्ट रेफरेंस आ जाएगा। अब देखिए रिसिप्ट वाउचर में गए और यही चीज देखिए यहां पर अब हम पेमेंट रिसीव करेंगे किन से, कस्टमर फाइव से। तो पैसा रिसीव कर रहे हैं अट्ठारह हजार रुपया मान लीजिए, अट्ठारह हजार ही मान लीजिए रिसीव कर रहे हैं, तो ये अट्ठारह हजार रिसीव कर रहे हैं। अब देखिए कर्सर अपने आप, कहने की जरूरत नहीं, अपने आप अगेंस्ट रेफरेंस पे आ गया, देख रहे हैं। तो ये बिल का एडजस्टमेंट के लिए बहुत जरूरी है इसको एक्सेप्ट करना, ठीक है। इसको हल्के में मत लीजिएगा, इसको फिलहाल मैं एक्सेप्ट कराता हूं, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं कि बात आपके समझ में आई होगी, ठीक है ना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कीजिएगा। उम्मीद करता हूं ये Bill वाइज डिटेल वाली वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching. Thank you for watching this video.